हेलो दोस्तों, स्लीपी क्लासेस में आपका स्वागत है। आइए आज डिस्कस करें एथिक्स का एक ऐसा सवाल जो स्टेटमेंट्स के ऊपर आधारित है। स्टेटमेंट का मतलब है कि there are certain sayings, quotes of certain individuals, famous personalities, moral philosophers, thinkers, जो आपसे हर बार एथिक्स में पूछी जाती हैं। अब हमारे लिए प्रैक्टिकली ये बहुत मुश्किल है कि हम हर एक कोट को बिल्कुल पहले से ही प्रिपेयर्ड तरीके से पढ़ के जाएं। मान लीजिए अगर आपसे चार या पांच कोटेशंस पूछी हैं एग्जाम के अंदर, which is on the higher side but still, तो आपको उसमें से हो सकता है कि दो या तीन during the course of your entire preparation आपने पढ़ी होंगी और कुछ आपको वहीं पे पहली बार आपने पढ़ी होंगी। तो इसी के लिए तैयार होने के लिए अगले तीन से चार हफ्ते जो हम एथिक्स की पढ़ाई करेंगे, एथिक्स के आंसर्स लिखेंगे, उसमें हम डिफरेंट डिफरेंट कोटेशंस की बात करने वाले हैं। आज हम कोटेशन सिंपल से स्टार्ट करते हुए थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लेवल पे जाएंगे। तो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स ये हमारा प्रोसेस रहेगा। कुछ स्टेटमेंट्स है एक्सप्लिसिटली काफ़ी कुछ बता देती हैं, उनको उनके अंदर आंसर लिखना ज़्यादा बड़ा चैलेंज नहीं है, वेयर एज कुछ स्टेटमेंट्स जिनके अंदर हिडन मीनिंग्स भी हो सकते हैं और उनको थोड़ा सा हमें कुरेदना पड़ेगा, थोड़ा सा उसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करते हुए आंसर लिखना पड़ेगा। तो पहले हम सिंपल से स्टार्ट करेंगे और तीन चार हफ्तों तक आप देखिएगा कि हम थोड़े सी कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट या कॉम्प्लेक्स कोटेशन के ऊपर चले जाएंगे। आज की जिस स्टेटमेंट के ऊपर हमने सवाल देना है, सवाल का जवाब देना है, वो है if a country is corruption free and become a nation of beautiful minds, I strongly feel there are three societal members who can make a difference. ठीक है, if a country is to be, I think ये होगा यहाँ पे, if a country is to be corruption free and become a nation of beautiful minds, I strongly feel there are three key societal members who can make a difference. They are father, mother and teacher. ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी की स्टेटमेंट है और इस स्टेटमेंट को दो बारी यूपीएससी जो है पूछ चुका है आपके एग्जाम्स के अंदर। एक बारी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की स्टेटमेंट को वो आपके you know mains के एसे में पूछ चुका है। इसके पहले भी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की स्टेटमेंट को उन्होंने एथिक्स के पेपर में यूज किया है, that is a different statement. इसका मतलब कि एटलीस्ट ये तो हमें पता है कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब बड़े ही पॉपुलर हैं, यूपीएससी जो है पेपर बना रही हैं उनके माध्यम से देखा जाए तो मेरे हिसाब से महात्मा गांधी जी के बाद तो नेक्स्ट नंबर पे इन्हीं का नाम आता है जिनकी कोटेशंस के बारे में या जिनके बेस बेस पे सवाल पूछे जाते हैं। अब आप क्या कर सकते हो, नंबर वन, आप इनकी स्टेटमेंट्स को जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसमें से कलेक्ट कर सकते हो। इन स्टेटमेंट्स का या इन कोटेशंस का इस्तेमाल अपने एसे के टॉपिक्स में कर सकते हो। और तीसरा, आप एथिक्स के आंसर्स के अंदर भी इन स्टेटमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हो। देखिए, सबसे बड़ा ट्रेजर जो होता है, सबसे बड़ा ट्रेजर आपका यानी कि आपका रिसोर्स जो है वो एथिक्स के जो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं उनमें जितनी भी स्टेटमेंट पूछी गई हैं, कम से कम आप एक पैरामीटर ये तो रख सकते हो कि आपको वो याद करनी है।
2013 से एथिक्स का अलग से पेपर स्टार्ट हुआ है, तो 2013 से लेके 2022 तक जितने भी एथिक्स के पेपर में स्टेटमेंट्स पूछी गई हैं, कोटेशंस पूछी गई हैं, can you make it a point to learn them, memorise them? You can. थोड़ा क्वांटिफाइबल टारगेट से स्टार्ट करेंगे तभी हम आगे जाके और इंप्रूव पढ़ाई करेंगे। तो यही चीज यहाँ पे भी आप इंप्लीमेंट करेंगे दोस्तों। आप डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की ही नहीं, जितने भी स्टेटमेंट बेस्ड सवाल पूछे गए एथिक्स पे उसकी एक लिस्ट बनाएं, अपने हाथ से उन कोटेशंस को लिखें। बहुत ही बेहतरीन ये तरीका होगा आपकी शुरुआत का कि आप कैसे कोटेशन बेस्ड क्वेश्चंस करते हैं। Instead of looking on the internet and collecting random sources 70-80 quote से बेहतर है कि पहले यूपीएससी को तो अच्छे से परख लो और उसमें जो स्टेटमेंट पूछी गई है उनकी ही कई बार कुछ वेरिएंट, उसी का वेरिएंट है ना, जैसे कोविड है तो कोविड का बी वी सेवन वेरिएंट अब आ गया है, तो वैसे ही अब इनके स्टेटमेंट्स के वेरिएंट के तौर पे भी यूपीएससी सवाल पूछ लेता है। तो इसीलिए आपका जो डेटाबेस है वो 2013 से लेके 2022 तक की सभी स्टेटमेंट्स का ये आप खुद बना सकते हो। मेहनत नहीं करनी है, 15 मिनट का काम है। यूपीएससी की वेबसाइट पे जाना है, उन्होंने सारे क्वेश्चंस रखे हुए हैं, आपको G S four paper five, G S four का एथिक्स का पेपर उठाना है और उसको एक बार स्कैन करके खुद से स्टेटमेंट लिख देनी है। अगर आप ये मेहनत भरा काम कर सकते हैं तो आपके लिए बहुत फायदा होगा। चलिए वापस आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। इस क्वेश्चन को जस्टिफाई करना पड़ता है 150 शब्दों में, 150 वर्ड्स के अंदर। एथिक्स के अंदर हम ये देखते हैं कि हमारे पास चैलेंज दो किस्म के होते हैं, एक कि हमारे पास लिखने को कुछ नहीं है और दूसरा हमारे पास लिखने को एक्सेस है। दोनों चैलेंजेस बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, हर एक कैंडिडेट के लिए आ सकते हैं और खासतौर पे एथिक्स के पेपर में तो आ सकते हैं क्योंकि हमें बेसिक, अ, जो है वैल्यूज चीज़ों की पता होती हैं, बेसिक डेफिनेशंस अगर हमें चीज़ों की पता होती है, उसके आगे उसको कैसे एक्सपेंड करना है, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के तौर से कैसे उसको, अ, सब्सटैंशिएट करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और सिलेबस की मैपिंग कैसे करनी है कि ये पर्टिकुलर टॉपिक हमने सिलेबस में कहाँ पढ़ा था उससे कैसे रिलेट करना है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। सबसे पहली स्टेटमेंट हम ये दे सकते हैं कि जो करप्शन के अगेंस्ट फाइट है वो मल्टी प्रॉन्ग्ड होनी चाहिए। हमने करप्शन वाला जो टॉपिक है वो एथिक्स में पढ़ा होता है, हमने ह्यूमन वैल्यूज वाला टॉपिक है वो एथिक्स में पढ़ा होता है, और role of family and role of educational institutions और schools in the building of character और in the building of human values, ये भी हमने पढ़ा होता है। तो इसकी सिलेबस मैपिंग करनी बहुत आसान है। कुछ स्टेटमेंट्स की सिलेबस मैपिंग करनी मुश्किल होती है कि ये हमने किस पर्सपेक्टिव से आंसर करना है, क्या एटीट्यूड के पर्सपेक्टिव से करना है या सोशल परसुएशन के पर्सपेक्टिव से करना है, इमोशनल इंटेलिजेंस के पर्सपेक्टिव से करना है, या a combination of all of these. बहुत सारी चीजें होती है एथिक्स के अंदर। आपके पास टूल्स लिमिटेड हैं, बट अनलिमिटेड तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। अब इस स्टेटमेंट में हम स्टार्ट कर सकते हैं कि द फाइट अगेंस्ट करप्शन को मल्टी प्रॉन्ग्ड होना जरूरी है। इसका मतलब हम गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रह सकते कि करप्शन फ्री सोसाइटी बने। सोसाइटी में हम जितना पार्ट पे, गवर्नमेंट जितना पार्ट प्ले करती है उतना ही पार्ट सोसाइटी में हम भी एज अ सिटीजन प्ले करते हैं। सबसे पहले ये रिस्पॉन्सिबिलिटी की फीलिंग आपके अंदर आनी चाहिए। एथिक्स का पेपर लिखते वक्त तो खास तौर पे आनी चाहिए। Now while the government can put external checks and balances through laws, institutions and rules, bribe taker, जहां एक तरफ ब्राइब टेकर है वहां दूसरी तरफ ब्राइब गिवर भी है। अब कल्यूसिव या कोअर्सिव ये बाकी बात की बात है, लेकिन ब्राइब देने वाले भी मौजूद हैं। तो इसीलिए ब्राइब देने वाला यानी कि सप्लाई करने वाला जो है उसकी तरफ हमने मेजर्स लेने हैं। तो हमें फादर, मदर और टीचर्स की सख्त आवश्यकता है। क्यों? Reason being we have to justify कि corruption can be a function of human values. Corruption सिर्फ सर्कमस्टांसेस की वजह से नहीं डेवलप होता है, करप्शन सिर्फ एक्सटर्नल एजेंट्स की वजह से या इकोनॉमिक सिस्टम्स की इनएफिशिएंसी की वजह से नहीं डेवलप होता है, करप्शन ह्यूमन वैल्यूज के करप्ट होने की वजह से होता है। क्योंकि करप्ट का मतलब ही यही है दोस्तों कि किसी चीज का ब्रेक हो जाना या किसी चीज को खत्म करने की कोशिश करना, खराब हो जाना, डैमेज हो जाना। तो जब आपके वैल्यूज करप्ट हो जाते हैं तो करप्शन सिस्टम के अंदर ऑटोमेटिकली आ जाता है। आप एक ह्यूमन हैं, आपकी वैल्यूज करप्ट हो गई हैं, आप एक कलेक्टिविटी में काम करते हैं, तो कलेक्टिविटी में अगर जितने ज्यादा ह्यूमंस का वैल्यू सिस्टम करप्ट होगा उतना ज्यादा करप्शन जो है इंस्टीट्यूशनलाइज हो जाएगा, इंस्टीट्यूशनलाइज हो जाएगा, नॉर्मलाइज हो जाएगा, और इसकी वजह से ही आपका करप्शन जो है उसकी फाइट बॉटम टू अप होनी चाहिए, ना कि ऊपर से डायरेक्टिव देते हुए टॉप टू बॉटम होनी चाहिए। तो आप जितने मर्जी मेजर्स लगा लो, है ना, जितना मर्जी आप लॉज बना लो, कानून बना लो, लेकिन जब तक बेसिक ह्यूमन वैल्यूज में शिफ्ट नहीं आएगा तब तक करप्शन को कंट्रोल करना मुश्किल है, नामुमकिन भी है, मुश्किल भी है। इवन कौटिल्य ये कहते हैं कि it is as difficult to find a corrupt person just like as difficult it is to find that how much water has a fish drunk inside the ocean. किस मछली ने कितना पानी पिया है ओशन के अंदर, ये पता लगाना उतना ही मुश्किल है जितना एक करप्ट पर्सन को ढूंढना। तो इसीलिए हमें यह ध्यान रखना होगा कि सबसे पहले ह्यूमन लेवल पे काम करना होगा करप्शन के लिए, और उस ह्यूमन लेवल पे काम करने के लिए दो हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। एक है हमारी फैमिली, फादर और मदर, और दूसरा है हमारे टीचर। अब आपको ये सब पता लग गया है, लेकिन आपने ये कहानी नहीं लिखनी है। Reason, because you have to tell that what role can these three societal members play. तो फादर एंड मदर को एक सब हेडिंग और टीचर को एक सब हेडिंग में लिख के अगर हम इस आंसर को डेढ़ सौ शब्दों में कंप्लीट कर पाएं तो बहुत बड़ी हमारे लिए उपलब्धि होगी। जैसे मैंने चार पांच पॉइंट बताए हैं, उनमें से अगर आप तीन पॉइंट तीन पॉइंट करके छह छह पॉइंट लिख देते हैं या सारे पॉइंट लिखते हैं और एक ही लाइन में एक्सप्लेन करते हैं तो भी आप अराउंड 170 वर्ड्स के आसपास इसे क्लोज कर सकते हो। तो प्राइमरी सोशलाइजेशन सबसे पहला रोल होता है कि ग्रेटिट्यूड, कंपैशन, रिस्पेक्ट, ये जो बेसिक वैल्यूज होती हैं ये बच्चों को माता पिता ही प्रोवाइड करते हैं।
तो जब आपको वैल्यूज प्रोवाइड हो रही हैं उसी वैल्यूज के हिसाब से का आधार बन के आपका बिहेवियर भी होगा। तो आपका बिहेवियर फ्यूचर में भी जाके किस तरीके से होता है उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करती है जो वैल्यूज आपको बचपन में दी गई हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमें समझाना है और हमने एक पॉइंट बना दिया इसको प्राइमरी सोशलाइजेशन। दूसरा है role model behaviour. Role model behaviour का मतलब है कि अगर पेरेंट्स ही गलत एक्टिविटीज में, करप्ट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं तो जो बच्चा है उनसे यही सीख लेगा और फ्यूचर में जाके वो भी करप्शन करेगा। तो अगर पेरेंट जो है ट्रैफिक पुलिस को पैसे देता है चालान भरने से बचने के लिए, या अपने आ, किसी भी प्रॉपर्टी के कागज से ऊपर जो है सिग्नेचर करवाने के लिए, परमिशन लेने के लिए ब्राइब करता है, तो वो एक रोल मॉडल बिहेवियर नहीं होगा। तो वो जो बच्चा है उसके लिए बैड एग्जाम्पल सेट होगा। तीसरा, आप मॉरल वैल्यूज जो है वो माइथोलॉजी, रिलीजियस, कल्चरल स्टोरीज के थ्रू दे सकते हैं, रामायण, महाभारत, जातक टेल्स। अब हम ये नहीं कहेंगे कि स्कूल में ऐसा नहीं किया जा सकता, लेकिन स्कूल में ओवरऑल रिलीजियस इंस्ट्रक्शन अभी तक इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है बहुत सारे स्कूल्स में। कई स्कूल्स में हो सकता है, कई स्कूल्स में नहीं है, लेकिन एटलीस्ट घर के अंदर जो हमारी ट्रेडिशनल कल्चरल वैल्यूज़ हैं, जिसमें ऑनेस्टी सिखाई जाती है, वर्च्यूज ऑफ कंपैशन सिखाया जाता है, सेक्रीफाइस की वैल्यू सिखाई जाती है, अल्ट्रुइज्म की वैल्यू सिखाई जाती है। अगेन हम नेक्स्ट पॉइंट में भी इसको डिस्कस करेंगे। अल्ट्रुइज्म मतलब कि अपने बारे में ना सोचते हुए दूसरों के बारे में सोचना। अगर आप ऐसी थिंकिंग को आगे रखते हो तो करप्शन को जड़ों से आप कंट्रोल कर सकते हो। सेल्फलेसनेस एंड नॉन रेसिप्रोसिटी, खासतौर पे मदर या जो हमारी इंडियन सोसाइटी के अंदर मदर्स का रोल होता है बहुत ही सेल्फलेस होता है। वो लोग अपनी जो है प्रायोरिटीज को साइड पे रख के अपने बच्चों के लिए काम करती हैं, अपने बच्चों के लिए जो भी उनका लाइफ होती है revolves around their kids, and that is what you should be expected to to be learned by the children, whether it is the boy और द गर्ल. तो अल्ट्रुइस्टिक एक्शन जो हैं वो ये जताते हैं कि आपको लोगों की सहायता करनी है, मदद करनी है। फैमिली की तरफ से सेटिंग बाउंड्रीज यानी कि नेगेटिव मोटिवेशन भी आनी चाहिए, जैसे टीचर की तरफ से भी आएगी, मैं आपको पनिशमेंट और रिवॉर्ड वाले में बताऊंगा, और फैमिली की तरफ से भी आएगी। तो फादर्स और मदर्स का जो परसिस्टेंट मॉरल प्रिंसिपल्स को अपहोल्ड करना है बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। तो पेरेंट्स जो अपने बच्चों से झूठ बोलते हैं या उनके झूठ बोलने पे उनको किसी तरीके का I am not saying corporal punishment या मारते पीटते नहीं है, that is a different debate all together, but किसी भी टाइप का रिपरकशन नहीं देते हैं उनको झूठ बोलने पे, तो वो एनकरेज कर रहे हैं अपने बच्चों को कि आगे जाके भी इसके कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होंगे। तो ये बाउंड्री सेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। टीचर्स की बात करें तो टीचर्स सबसे पहले तो मेंटोर की तरह रोल प्ले करते हैं। हमारी इंडियन सोसाइटी के तौर पे देखा जाए तो ओरिजिनली या हमारे टीचर्स होते थे जो गुरुकुल के अंदर हम स्टूडेंट्स को पढ़ाते थे, वो सिर्फ एक सब्जेक्ट मैटर के एक्सपर्ट ही नहीं, वो उनके फ्रेंड, फिलोसफर, गाइड की तरह काम करते थे। तो चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य की एग्जाम्पल देते हुए आप ये कह सकते हो कि प्रॉपर मेंटोरशिप रोल जो है वो टीचर्स प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि the first person outside the mother father and family that the person pays respect to, चाहे फोर्सफुली हो इनिशियल टाइम्स में, वो टीचर होता है। तो टीचर का यहाँ पे रोल एक मेंटोर का हो जाता है। दूसरा, पनिशमेंट एंड रिवॉर्ड भी टीचर बहुत अच्छे से दे सकता है, पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट का। एग्जामिनेशंस के अंदर या स्कूल के इवेंट्स के अंदर, एक्टिविटीज के अंदर अगर चीटिंग को डिस्करेज किया गया, चीटिंग को प्रॉपरली पनिश किया गया, और उससे आपको एक अर्ली स्टेज पे लर्निंग मिल जाती है कि corrupt, unjust, untruthful, dishonest practices में कोई फ्यूचर आपका नहीं है, आपको उसके कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। एक्सेलेंस का परस्यूट करना ये भी टीचर सिखा सकते हैं। तो यंग जो लोग होते हैं उनको मोटिवेट करते हैं कि आप अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दें। बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे तो उनके इनपुट्स जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उनके लिए, बच्चों के लिए, ताकि वो एक्सेलेंस अचीव कर सके। अब ये एक्सेलेंस का मतलब सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक एक्सेलेंस नहीं है, all holistic development of the child से है। तो इसके लिए टीचर्स रिस्पॉन्सिबल है। एंड रोल मॉडल वाला जो पॉइंट हमने स्टूडेंट फैमिली के लिए लिखा था वो टीचर्स के लिए भी अप्लाई होता है। मान लीजिए एक टीचर है जो अपने फ्री टाइम में, दो टाइप के टीचर है, एक टीचर है जो फ्री टाइम में ट्यूशन करता है, ठीक है, अब हाँ हो सकता है वो इमोरल या इलीगल चीज़ नहीं कर रहा है, उसे फैमिली के एंड्स मीट अप करने हैं, उसने खर्चा चलाना है तो वो ट्यूशन कर रहा है, बच्चों से पैसे ले रहा है, बहुत बढ़िया है, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन अगर एक बंदा जो है वो एक स्टेप फर्दर जाके अपने फ्री टाइम के अंदर फ्री लेसन्स देता है गरीब लोगों को, पुअर चिल्ड्रन को, तो वो इंस्पिरेशन हो सकता है करप्ट, अनजस्ट और अनट्रूथफुल बिहेवियर के अगेंस्ट, ठीक है। तो थोड़ा सा ये ग्रेटनेस की तरफ आपको पुश कर सकती है चीजें अगर आप अपने टीचर को रोल मॉडल के तौर पे देखते हो। तो इसी तरीके से हम इस आंसर को कंक्लूड करेंगे कि डॉक्टर कलाम की जो स्टेटमेंट है वो उनकी लाइफ को भी बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट करती है, क्योंकि उनकी खुद की लाइफ टीचर्स और उनकी मदर के जो है वैल्यूज के ऊपर आधारित थी। डॉक्टर कलाम ने इतने ब्रिलियंट साइंटिस्ट होते हुए भी देश की सेवा में, कंट्री के सर्विस में अपनी जिंदगी लगा दी और इसी वजह से उनको आज भी याद किया जाता है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम उनकी लाइफ की टेस्टिमनी को भी रखें कि हाँ, उनकी खुद की लाइफ जो है वो इसी वजह से बन पाई कि उनकी मदर और उनके टीचर्स ने उनको बहुत प्रोत्साहन दिया और उनके लिए एक स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस का काम किया। कंक्लूजन में आप ये लिख सकते हो। दोस्तों, अगर इसी तरीके से आप आंसर्स को डिस्कस करने के साथ साथ उन्हें इवैल्यूएट भी करवाना चाहते हो और मेरे साथ लाइव डिस्कशंस करना चाहते हो जिसके अंदर मैं आपसे भी इनपुट्स लूंगा, आपको कुछ इनपुट्स दूंगा, सोर्सेज कहां से पढ़ने हैं, किस तरीके से आंसर्स को स्ट्रक्चर करना है, आपको डाउट्स रेजोल्यूशन के लिए Telegram Group में अगर ऐड होना है, ये सारी चीज़ें आपको हमारे 48 डेज मेंस आंसर राइटिंग कोर्स में मिल जाएंगी। अभी फरवरी से पहले पहले तक जो है हमारा, वैसे तो कोर्स 11 फेब तक चलेगा, लेकिन अगर आप फरवरी तक मेंस के लिए एक अपना लास्ट पुश दे दे तो फिर आप निश्चिंत होकर Prelims के लिए तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि एटलीस्ट आपने कुछ आंसर्स, 50 के करीब आंसर्स लिख लिए हैं and you have certain command over answer writing. Next उसके बाद स्टेज पिकअप करेंगे हम Prelims के बाद। तो ये लास्ट मौका है लास्ट 48 डेज अपने मेंस को देने के लिए, तो इसको एनरोल कर सकते हैं आप 4999 पे, और एडिशनल 10% डिस्काउंट दोस्तों आपको मिलेगा, क्योंकि स्लीपी क्लासेस की तरफ से फर्स्ट जनवरी तक अगर आप कोर्स, किसी भी कोर्स में एनरोल करते हैं, हमारे कोई भी कोर्स में, तो आपको एडिशनल 10% डिस्काउंट मिलने वाला है। उसके लिए आपको कोड का इस्तेमाल करना है टारगेट 2023, कैप्स में टारगेट 2023, इस कोड का इस्तेमाल करें, हमारे नंबर ईमेल आईडी पे हमें कांटेक्ट करें। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और अगले हफ्ते हम दोबारा मिलेंगे अपने डेली आंसर राइटिंग के सेशन।